यह है Bajaj magnifique का इंडक्शन। आज के इस वीडियो में मैं इसे अनबॉक्स करूँगा, इसका रिव्यू करूँगा, फिर मैं आपको इसके चीपेस्ट प्राइस बताऊँगा। सबसे पहले मैं इंडक्शन को अनबॉक्स करके आपको दिखा देता हूँ। मैं आपको यहाँ पे इसके कुछ फीचर्स मोड दिखा देता हूँ। इसके साथ में आपको दो मीटर का वायर मिल जाता है और वायर की जो क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है। मैं आपको इस इंडक्शन के पीछे का दिखा देता हूँ। इसकी जो प्लास्टिक की जो क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर आपको इंडक्शन की डिटेल मिल जाती है और आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका फ़ैन भी दिया गया है और यहाँ पे इसका वेंटिलेटर दिया गया है। इसमें जो हीट होगी वो यहाँ से बाहर निकल जाएगी। अब ये जो इंडक्शन की बॉडी देख रहे हैं ये पूरी ग्लास की बनी हुई है। इसका जो कलर है वो ब्लैक है। इस इंडक्शन की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। फ्रंट में आपको बजाज का लोगो मिल जाएगा और साथ में जो मॉडल का नाम है वो आपको मिल जाएगा। अब ये इंडक्शन किस तरह से काम करता है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें टच का सिस्टम दिया गया है, इसमें बटन बिल्कुल भी नहीं है। देखिए मैं दबा रहा हूँ, ये बिल्कुल भी बटन नहीं है, ये सारे टच पे काम करेंगे। इसमें प्ले और पॉज का बटन दिया गया है। मतलब यह है कि आप इसे जिस मोड पे रखेंगे, आप चाहते हैं कि उसी पे रुक जाए तो आप पॉज कर सकते हैं। फिर आप चाहते हैं कि शुरू हो जाए तो आप इसे फिर से प्ले कर सकते हैं। यहाँ से आप टेम्परेचर घटा और बढ़ा सकते हैं। इस इंडक्शन में आपको मैनुअल मोड दिया जाता है। मैनुअल में आप कुछ भी कर सकते हैं, जैसे कि रोटी, डोसा अगर आप बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे ऑलरेडी दिया गया है। इस पे टच करके आप सेट कर सकते हैं। जैसे मिल्क है, टी बनाना है उसके लिए, करी बनाना है उसके लिए, डीप फ्राई करना है उसके लिए, इडली बन बनाना है उसके लिए, बॉईल करना है उसके लिए। तो ये अगर आप पार्टिकुलर इसे इस्तेमाल करना चाहते हो, आपको इसे इसी मोड पे करके आपको इसे टच कर देना है। उस मोड पे टेम्परेचर सेट होगा और इसी मोड पे ये वर्क करेगा और ये हीट करेगा और आपका जो खाना है वो बन जाएगा। बाकी यहाँ पे नोटिस दिया गया है कि आपको इंडक्शन इस्तेमाल करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना है। यह है आपका बजाज का इंडक्शन। साइड से भी आप इसे देख सकते हैं यहाँ पे, और आप इसे इस साइड से भी देख सकते हैं। अगर मैं इसके वेट की बात करूँ तो इसका वेट बहुत भारी बिल्कुल नहीं है, मतलब कि अच्छा है। लुक वाइज इसकी बहुत ही अच्छी है, एकदम प्लेन है, यहाँ पे कोई कर्व वगैरह नहीं है, तो ये कम्पैक्ट में भी बहुत अच्छा है। मैं आपको चला के दिखा देता हूँ कि ये इंडक्शन किस तरह से काम करता है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे टच करना है पावर पे, ये देखिए आवाज़ आएगी और ये ऑन हो जाएगा। उसके बाद में आपको जो भी टेम्परेचर सेलेक्ट करना है वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने फंक्शन पे क्लिक किया है तो ये शुरू हो गया है।
आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ कोड लिख के आ रहा है, क्योंकि इसके ऊपर कोई मेटल नहीं रखा है तो ये डिटेक्ट नहीं कर पा रहा है, क्योंकि ऑटो सेंस होता है, जब डिटेक्ट करता है तभी हीट जनरेट होती है, तभी इंडक्शन काम करता है। अगर मैं इस इंडक्शन की क्वालिटी की बात करूँ तो इस इंडक्शन की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी बेहतरीन प्रोडक्ट है। पहले सुनिश्चित करें कि बर्तन इंडक्शन के ऊपर ठीक से रखा है और इस इंडक्शन के कंट्रोल पैनल पे जो एलईडीज़ दी गई हैं, उनकी लाइट एक पल के लिए झपकेगी। खाना बनाना शुरू करने के लिए ऑन ऑफ़ का स्विच दबाएँ। फ़ंक्शन की को रिपीटेडली दबाएँ डिज़ायर्ड कुकिंग सेलेक्ट करने के लिए। मैग्नेटिक फीदर फीचर के साथ स्लाइस टच के साथ उच्च गुणवत्ता वाले खाना पकाने का आनंद लें। मैं इंडक्शन पे चाय बना रहा हूँ। ये देखिए हमारी चाय बनके तैयार हो चुकी है। मैं इंडक्शन पे कुर्री बना रहा हूँ। ये देखिए अब हमारी कुर्री बनके तैयार हो चुकी है। अब मैं वेजी पकौड़ा बना रहा हूँ। ये देखिए हमारा वेजी पकौड़ा बनके तैयार हो चुका है। अब मैं इडली बना रहा हूँ। ये देखिए हमारी इडली बनके तैयार हो चुकी है। मैं पानी उबाल रहा हूँ। मैंने इंडक्शन पे बर्तन रख दिया है। आप देख सकते हैं कि इसमें से भाप निकलना शुरू हो चुकी है। इसकी एमआरपी है अड़तीस सौ रुपये। हमारे यहाँ पे आपको सिर्फ़ दो हज़ार रुपये में मिल जाएगा। और डिटेल जानने के लिए हमारे WhatsApp number double nine double one double eight one zero four two पर कांटेक्ट करें। हमारे शॉप का एड्रेस है सेक्टर पंद्रह, वसुंधरा, गाज़ियाबाद, इंडिया।